Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने वन फंदा एक्स्ट्रा डालना है। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और फ्रंट साइड से हमने पैटर्न की फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो कंप्लीट हो गई। फ्रंट साइड से देखिए पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने थर्ड रो को फर्स्ट रो की तरह सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने फोर्थ रो को सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। अब देखिए इन दो फंदों को बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमारा तीन फंदों में पैटर्न बनेगा। तो धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए धागा अपनी साइड है और तीनों फंदों में हमें देखिए इस तरीके से सिलाई डालनी है, जैसे उल्टा फंदा बुनते हैं इस तरीके से हम तीनों फंदों में सिलाई डालेंगे और तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, एक फंदा बना लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, सीधी साइड से इन तीनों फंदों में सिलाई डालेंगे, इससे हमारा दूसरे नंबर का फंदा बन जाएगा। फिर धागा अपनी साइड, फिर देखिए इन तीनों फंदों में इस तरीके से सिलाई डालेंगे जैसे उल्टा फंदा बुनते हैं और ये हमारा तीसरे नंबर का फंदा बन जाएगा। अब इन तीनों फंदों को इस तरीके से स्लिप कर देंगे। अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बनाएंगे। एक धागा पीछे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, ये दूसरे नंबर का फंदा, धागा आगे, फिर देखिए जिस तरीके से उल्टा फंदा बुनते हैं इस तरीके से सिलाई डालेंगे, ये तीसरे नंबर का फंदा बन जाएगा। अब नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। तीन फंदों को एक साथ बुनना है और तीन फंदे बना लेने। एक धागा पीछे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो धागा आगे, फिर इस तरीके से सिलाई डालेंगे जैसे उल्टा फंदा बुनते हैं, ये देखिए तीन। फिर नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे। जिस तरीके से उल्टा फंदा बुनते हैं इस तरीके से हम सिलाई डालेंगे तीन फंदों में और तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे। एक फंदा हो गया, धागा पीछे करेंगे। अब सीधी साइड से सिलाई डालेंगे तीनों फंदों में, इससे हमारा दूसरे नंबर का फंदा बनेगा। फिर धागा अपनी साइड। अब देखिए जिस तरीके से उल्टा फंदा बुनते हैं इस तरीके से हम सिलाई डालेंगे और इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, ये तीसरे नंबर का फंदा बन जाएगा। फिर धागा पीछे, लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो, सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हम पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब हमने इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को बार-बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.